हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ Eid special chhole ki recipe, जो बिहार में बहुत ही फेमस है और ख़ास तौर से त्योहारों पर इसे बनाया जाता है। I hope आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे वाइट वाला मटर ले लिया है, जिसको हमने ओवरनाइट सोक करके रखा था और इसको अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। अब हम इसको एक कुकर में डालेंगे और इसमें हम करीब एक लीटर के पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और नमक के साथ ही हम इसमें खाने का सोडा डालेंगे वन बाई फोर टी स्पून। तो ये खाने का सोडा है, तो इसको हम डाल के इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसका ढक्कन लगाकर गैस पे रख देंगे। तीन से चार सीटी आने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लिया है, इसमें डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल। चार बड़ा चम्मच करीब में हम ऑयल इसमें डाल देते हैं। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तो यहाँ पे हमने कुछ मसाले लिया है। तो सौंफ लिया है वन बाई फोर टी स्पून, कलौंजी, अजवाइन और हींग, ये हमने चारों एक बराबर लिया है और दो तेज़पत्ता लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑयल गर्म हो चुका है, तो हम मसाले इसमें ऐड कर देते हैं और एक से डेढ़ मिनट बाद जैसे इसका कलर चेंज होगा मसालों का, तो अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़ा साइज़ का प्याज जो हमने पहले से चॉप करके रखा है। तो अब हम इसमें प्याज भी डाल देते हैं और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम तल लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा मटर जो है अच्छे से कुक हो चुका है, बहुत अच्छा गल चुका है। तो हमें इसी तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए। अब प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो हम इसमें डाल देंगे दो बड़ा साइज़ का टमाटर जो हमने पहले से चॉप करके रखा है। तो हम टमाटर डाल देते हैं इसमें। अब इसको थोड़ा सा हम चला लेंगे ताकि हमारा प्याज जो है ज़्यादा डार्क ना हो। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि हमें किन किन मसालों की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून जीरे का पाउडर और टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून काली मिर्च। तो ये सारे मसाले जो हैं हम इसमें छोले में डाल देते हैं और मिर्च आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब मैं इसमें नमक डालूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक जो है पहले मैंने मटर में डाल रखा है, तो उसी हिसाब से आप नमक ऐड करिएगा इसमें। अब यहाँ पे हमने डाल दिया इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाले का पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद हम कढ़ाई को ढक देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि हमारे मसाले जो है अच्छे से भून जाए और बीच बीच में इसे चलाते रहिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाँच से छः मिनट हो चुका है, हमारे मसाले जो है लगभग भून चुके हैं। तो इसे एक से डेढ़ मिनट और हमें भूनना है। अभी हमारा मसाला जो है अच्छे से भुना नहीं है, तो इसे हम दो से तीन मिनट के लिए और भून लेंगे।
अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो से तीन मिनट हो चुका है, मसाला जो है परफेक्ट भून चुका है। तो इसमें हम अपना उबला हुआ मटर जो है डाल देते हैं और इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे, क्योंकि अभी थोड़ा सा ये गाढ़ा था, पकेगा तो पानी जो है इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा थोड़ा सा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाले जो है इसके तले में चिपके नहीं। अच्छे से चलाने के बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा चार से पाँच हरी मिर्च जो स्प्लिट किया हुआ है। अब मैं छोले को ढक दूंगी दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे और इसे धीरे धीरे पकने दूंगी। पहले से ये पका हुआ है, लेकिन हमने इसमें जो पानी डाला था ना तो इसका कच्चापन ना रहे, तो इसे हम इस दस मिनट के लिए छोड़ देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके की होनी चाहिए, बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ धनिया की पत्ती और भुने हुआ जीरे का पाउडर डालेंगे वन tsp. और इसको डालने के बाद हम इसे ढक देंगे दोबारा से और फिर दो से तीन मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम पे छोड़ देंगे ताकि इसकी खुशबू जो है इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। अभी हमारा छोला बिल्कुल रेडी है तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। चलिए निकाल लेते हैं सर्विंग डिश में। अब इसे थोड़ा सा और गार्निश कर देते हैं, हरा धनिया और कटा हुआ प्याज इस पे पर डाल देंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर हम सेव नमकीन डालेंगे। और आप चाहें तो इसके ऊपर चटनी या कुछ फ्रूट वगैरह भी डाल सकते हैं इसको सर्व करने के लिए। तो कैसी लगी आपको हमारी ये chhole ki recipe कमेंट करके ज़रूर बताएं। और रेसिपी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी रेसिपी बनाने का। और आपने अभी तक मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.